हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी केंद्रीय कर्मचारियों, पेंशनर्स और रेलवे कर्मचारियों के लिए, जे सी ओ के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है। और दोस्तों, ये आपका जो है सुप्रीम कोर्ट का एक ऐतिहासिक फैसला है जो कि सभी जे सी ओ के लिए जो है और केंद्रीय कर्मचारी, रेलवे एम्प्लॉयज़ के लिए जारी किया गया है। इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, हम बात करेंगे Sparsh ने जो है एरियर जारी किया है और वो पेंशनर्स के लिए जो है कई पेंशनर्स को जो है अलग-अलग सर्कुलर पे जो है Sparsh ने एरियर जारी किया है, उसके बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे वन रैंक वन पेंशन का, जो बहुत से लोगों को अभी तक जो है किश्त नहीं मिली है, चाहे वो पहली किश्त है, चाहे दूसरी किश्त है, चाहे तीसरी किश्त है, उसको लेकर जो समस्या आ रही है उस बारे में बात करेंगे। और फाइनली दोस्तों बात करेंगे जो आठवां वेतन आयोग है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं जो पहला अपडेट है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, और ये जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो अभी फैसला है उसके बारे में बात करेंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों जो हम पहला अपडेट करने की बात करने की जा रहे हैं वो उन पेंशनर्स के लिए है जो या तो 31 दिसंबर को रिटायर हो रहे हैं या जो है 30 जून को रिटायर हो रहे हैं। दोस्तों उन सभी पेंशनर्स के लिए जो कि 31 दिसंबर या 30 जून को रिटायर हो रहे हैं, उनको वो सारे बेनिफिट नहीं मिलते थे, जिसकी वजह से जो है एक दिन की वजह से ना तो उनको जो है इंक्रीमेंट मिल रहा है, जो साल का इंक्रीमेंट मिलता है, और साथ ही साथ जो डीए के बेनिफिट्स मिलते हैं वो भी नहीं मिल रहे थे। उसको लेकर दोस्तों ये honourable supreme court has ordered या अलाउड जो अभी, अ, जारी किया गया है, इसमें लिखा है grant of notional increment to the centralgovernmentemployees retiring from service on thirtieth June या थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो इन पेंशनर्स को जो है नोशनल इंक्रीमेंट का बेनिफिट मिलेगा, जो लोग या तो 30 जून को या 31 दिसंबर को जो है रिटायर हो रहे हैं। और इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर है, उन्होंने अलाउ किया है one annual increment to the petitioner retiring on thirtieth June thirty first December which they earn on the last day of their service for rendering 1 year qualifying service. उन्होंने पूरा का पूरा 1 ईयर क्वालिफाइंग सर्विस किया है, सिर्फ एक दिन की वजह से जो है उनको नहीं रोका जा सकता। इसलिए it, it has been decided to extend the benefit of one annual, क्योंकि हर एक साल के बाद से जो है एनुअल इंक्रीमेंट मिलता है। तो दोस्तों इस एनुअल इंक्रीमेंट को जो है बढ़ाने की बात की जा रही है और ये उन लोगों को भी बेनिफिट मिलेगा जो कि एक दिन की वजह से जिनको नुकसान हो रहा था, सिर्फ एक दिन की वजह से जो है उनको ये बेनिफिट नहीं मिल पा रहे थे। और इसमें दोस्तों जो है थर्टीएथ जून और थर्टी फर्स्ट दिसंबर ये दोनों डेट्स मेंशन की गई हैं। On completion of one year qualifying service for pension pensionary benefits irrespective of whether they are party applicant to a court. और इसमें यह भी कहा है कि यह ज़रूरी नहीं है कि उन्होंने कोर्ट केस किया है या नहीं किया है, ये सब पे लागू हो जाएगा। अगर किसी एक पिटिशनर ने किया है तो जो ये सुप्रीम कोर्ट का, जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो ये फैसला है, सब पे लागू होगा। और इसमें जो तीसरा पॉइंट है दोस्तों वो बहुत इम्पोर्टेंट है, उसको ध्यान में रखने वाली है, जिसमें कि तीसरा पॉइंट में बताया गया है कि किस तरीके से जो है इसका इम्प्लीमेंटेशन होना है। और इसमें लिखा है कि shall granted only those officials. इसमें सिर्फ और सिर्फ एक डेट का है कि हमेशा ऐसे ही होता है कि जिस दिन से जो है ऑर्डर होता है उस दिन से ही जो है इसको जो अफेक्ट किया जाता है, after the date of orders of the honourable supreme court. तो दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि सभी केंद्रीय कर्मचारी पेंशनर्स के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा दोस्तों अपडेट की बात करते हैं स्पर्श की दोस्तों, और स्पर्श ने जो है सीपीपीसी के जो है इंस्ट्रक्शंस पे कई पेंशनर जिनको कि जो है बेनिफिट नहीं मिल रहा था, और बेनिफिट की बात करें तो एरियर के बेनिफिट है दोस्तों, चाहे वो एसीपी का हो, चाहे एमएससीपी का हो, चाहे सर्कुलर 568 का हो, सर्कुलर 570 का हो। अब दोस्तों स्पर्श की तरफ से जो है इन सभी जो सर्कुलर का जो एरियर है वो नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट मिलने के बाद से सबसे पहला काम है जो स्पर्श नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट के लिए करता है। जो ये प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है पेंशनर्स के से, और पेंशनर अपना इनिशिएट करते हैं, वो अपना ग्रीवेंस डालते हैं, उस ग्रीवेंस की सुनवाई होती है। सुनवाई होने के बाद से अपने आप सीपीपीसी जो है सीपी ग्राम का जो आपके ग्रीवेंस उसको चेक करते हैं और उसके बाद से उसको प्रोसेस करते हैं। और इवन स्पर्श और बैंक <clears throat> दोनों को इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि इसको जल्द से जल्द जो है इसको जो पेंशनर उनको बेनिफिट मिल सके। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, वन रैंक वन पेंशन का। दोस्तों कुछ लोगों के लिए तो बहुत अच्छा है कि सारी किश्तें मिल गई हैं, लेकिन दोस्तों जिन लोगों को अभी तक चारों किश्तें नहीं मिली या एक किश्त नहीं मिली या दो किश्त नहीं मिली, उन सब के लिए दोस्तों अब नए हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिए गए हैं और उन नए हेल्पलाइन नंबर से जो है आप यूज़ करके उनसे अपने जो ग्रीवेंस है, अपने O R O P two का जो भी पेंशन का स्टेटस है, वो आप इजीली जो है पता कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हेल्पलाइन नंबर जारी हो गए हैं तो आप पी सी डी की वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, एक फरवरी 2024 से जो है लागू होने जा रहे हैं सेना के लिए जो है नए नियम है, जहाँ पे आपका जो है नए MEC कार्ड बनेंगे और ये नए MEC कार्ड जो है एक फरवरी से लागू हो जाएंगे। दोस्तों इसका फॉर्म आप ज़रूर फिल कर लें और ये इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद से आप फिल करके इसको जो है आप MEC कार्ड जो है डिपेंडेंट्स के लिए दोस्तों, तो जितने भी डिपेंडेंट्स हैं उनको जो है आपने ऐड करना है और इस टाइम पे जो है इस MEC कार्ड का मिसयूज़ ना हो, इसकी वजह से दोस्तों उसमें आधार कार्ड का भी प्रोविज़न दिया गया है। उसके अलावा जो दोस्तों जो वेरिफिकेशन होगा और साथ ही साथ दोस्तों पर्सनल मार्क्स की जो भी, जिससे कि जो डिपेंडेंट है उनको ईज़िली आइडेंटिफाई किया जा सके। जो पुराना कार्ड बंद हुआ था उसका रीज़न यही था कि उस कार्ड का मिसयूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा था। दोस्तों कार्ड के मिसयूज़ को रोकने के लिए अब ये नया MEC कार्ड जो है सभी जे सी ओ जवान ऑफिसर्स के लिए बनाया जाएगा और ये दोस्तों जो है एक फरवरी 2024 से लागू हो जाएगा। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं इसकी प्रक्रिया शुरू की तो कुछ दिन रह गए हैं, उसके बाद से दोस्तों जो है जो पुराना डिपेंडेंट कार्ड है वो इनएक्टिव हो जाएगा और जो भी हेल्थ से रिलेटेड जो फैसिलिटी है वो जो पुराना कार्ड है उससे आप नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसको टाइम रहते जो है इसको कर दें। दोस्तों ये थे आज के इम्पॉर्टेंट अपडेट और इसमें मेन था नोशनल पे का, जिसमें कि पेंशनर्स को काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों Sparsh की तरफ से भी दोस्तों सारे के सारे सर्कुलर के ऊपर अब एरियर का भुगतान होना शुरू हो गया है और अभी जो है एक फरवरी से दोस्तों MEC कार्ड के ऊपर भी जो है आपको जो है जल्द से जल्द इसको बना लेना चाहिए, जिससे कि जो है टाइमली आप ये सारी सर्विसेज यूज़ कर सकें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.